Okay, so let's talk about the creation of a tree in order pre order. जैसा कि मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि ट्री का प्रोग्राम आप प्रॉपरली तभी समझ पाएंगे जब आप एक बार इसको थ्योरेटिकल देखें और दूसरा इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखें, राइट। तो अब हम देखते हैं ट्री के क्रिएशन के प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट को, लेकिन आप इसके पहले इसके थ्योरेटिकल वीडियो को देखें, उसके बाद ही इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन पे आए, so that you guys will betterly understand this, है ना, क्योंकि आपको प्रैक्टिकल चीज़ें तभी प्रॉपरली समझ में आएंगी जब आप थ्योरी पढ़ चुके होंगे, ठीक। तो ट्री के क्रिएशन की अगर हम बात करें, so let's save this program first. I will just save this with tree, और आप इसको किसी भी एडिटर पे बना सकते हैं। सी लॉजिक के लिए कोई एडिटर इंपॉर्टेंट नहीं रखता है। मैं इसको टर्बो C पे यूज़ कर रहा हूँ, इसको वी एस कोड को यूज़ कर सकते हैं, V C plus plus use कर सकते हैं, कोई ऑनलाइन एडिटर आप यूज़ कर सकते हैं। That doesn't matter कि आप किस एडिटर पे ये कोड लिख रहे हैं, इंपॉर्टेंट is logic, कि आप लॉजिक प्रॉपरली यूज़ कर रहे हैं कि नहीं। मुझे पता है लास्ट टाइम जब हमने इसको थ्योरी पढ़ा था तो मैंने तीन पार्ट में इसको बताया था, सो मे बी पॉसिबल कि आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो, that's why आप इसके प्रैक्टिकल सेशन को प्रॉपरली देख लें। तो सबसे पहले हमने क्या किया, header file inclusion, stdio.h, hash include conio.h, ठीक। Then we need to declare an structure for our node, okay, struct node. और मैं ये मान रहा हूं कि आप इस वीडियो के पहले थ्योरी तक, थ्योरी वाला वीडियो देख चुके हैं, है ना, अदरवाइज it's, uh, मतलब मेरे लिए भी बड़ा डिफिकल्ट होगा एक्सप्लेन करना, क्योंकि मैं इसको थ्योरी के बाद ही आपको, अ, समझा रहा हूँ। That's why आप भी सीक्वेंस वही रखें, है ना, क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने थ्योरी वाला वीडियो देख लिया है, ओके। तो स्ट्रक्ट नोड, जहां पर हमने दो पॉइंटर लिए थे, एक स्ट्रक्ट नोड पॉइंटर एलेट, ठीक है, इंटीजर डेटा, जैसे मैंने आपको बताया था सीक्वेंस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, स्ट्रक्ट नोड पॉइंटर आर एट, है ना, मेरी अपनी सीक्वेंस है कोड लिखने की, ठीक। And then we declare two pointer struct node pointer new one, sorry सबसे पहले रूट जिसकी इनिशियल वैल्यू हमने रखी null, and then pointer new one, right. Then will go for main method. अब मैं यहाँ मेन में अभी कोड कॉपी पेस्ट नहीं कर रहा हूँ, अदरवाइज आप चाहें तो जो आपका stack queue link list circular link list वाला जो मेनू है, है ना, आप उसको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, है ना। मैं पहले भी कई बार ये बात आपको बोल चुका हूँ। तो मेनू डिजाइनिंग आप चाहें तो कॉपी पेस्ट करके भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर फिर से मेनू डिजाइन कर रहा हूँ। Will go for C L R S C R. पहले मेनू डिजाइन देख लेते हैं, फिर हमें वेरिएबल डिक्लेरेशन की बात कर लेंगे। So slash n, this is what tree, जो भी आप हेडिंग देना चाहें, ट्री एप्लीकेशन और ट्री, ठीक, that is your wish. Just copy paste this.
ट्री में create, this is our one number option, one is create, this is in order, pre order, post order and searching, sorting, whatever. अभी तो फिलहाल हम बेसिक ऑपरेशंस ले रहे हैं। क्रिएट, क्रिएट सेकंड नंबर पे हमने ले लिया in order, then number 3 it is pre order, then number 4 it is post order, ठीक है, and then number 5 it is exit. <clears throat> ये अभी हमारे बेसिक ऑपरेशंस। देन हम जैसे जैसे आगे कोड लिखेंगे वैसे वैसे इसको समझने, समझते जाएँगे, ठीक। तो अब ये मेरे बेसिक ऑपरेशंस हैं जो हम ट्री पे परफॉर्म करना चाह रहे हैं। वन इज ट्री क्रिएशन, ना, ऊपर आपने एप्लीकेशन दे दी, ट्री एप्लीकेशन, ठीक, ओके। एंड देन आफ्टर हमने यूजर से पूछा print F enter your choice, enter your choice, ठीक है। एंड देन चॉइस के लिए हमें कुछ वेरिएबल चाहिए, तो हमने चॉइस ले लिया इंटीजर सी एच, वेरिएबल भी मैं उसी नाम से ले रहा हूँ जिस नाम से हमने लेक्चर में देखा था, scan F percentage D comma ampersand of choice, ठीक है। तो चॉइस में भी 1 2 3 4, ओके। एंड देन इस चॉइस को हमने यूज कर लिया स्विच में, स्विच चॉइस, ठीक। अब इस केस की बात करें हम, अगर केस 1 है so I need to call create function, है ना, लेकिन उसके पहले यहाँ पर हमें क्रिएट का कोड भी लिखना पड़ेगा। मतलब जो पहला नोड क्रिएशन वाला कोड है वो हमने केस 1 में लिखा था। देन हम केस बढ़ाते जाएँगे, case 2 in order, case 3 pre order, लेकिन फिलहाल अभी हम केवल केस 1 की बात कर रहे हैं। और ये स्विच केस के बाद ये पूरा कोड हमने डू वाइल लूप में लिखा है, वो इसलिए, अरे ये तो वही कोड है जो हमने पिछले में भी कई बार लिखा है यूज़र के लिए, ठीक है। अरे यूज़र जब चॉइस देगा, अगर मान लो उसने चॉइस दे दी 5, that means he और she want to exit, तो हमने लिख दिया while C H not equal to 5, जब तक आपकी चॉइस 5 नहीं होगी, तब तक आपका ये कोड चलेगा, है ना। केस फाइव हमारा एग्जिट है। तो केस वन पे अब मुझे क्या करना है, केस वन पे मुझे ट्री क्रिएशन का कोड लिखना है, है ना। फिर रिमेंबर हमने बात की थी कि हाउ टू क्रिएट, क्योंकि दो पार्ट में कोड लिखा है हमने। जो पहला नोड क्रिएशन है वो केस वन में होगा और रिमेनिंग जो नोड है जो ट्री में अटैच होंगे वो क्रिएट फंक्शन में होंगे, क्योंकि वो रिकर्सिव बेस्ड एप्लीकेशन है, है ना। तो केस वन में हमने सबसे पहले यूजर से एक एलिमेंट लिया, enter an element, scanf percentage d comma m percent of n, और इसको लेके हमने नया नोड क्रिएट किया, new one equal to struct node star malloc size of struct node, ठीक है, इसको रेडी कर लिया। न्यू वन के एल एड में इक्वल टू न्यू वन के आर एड में equal to null, and then new one के डेटा में इक्वल्स टू एन। आपका नया नोड रेडी है, गॉट it. अब इस नए नोड को मुझे ट्री में अटैच करना है, लेकिन यदि मेरा नया नोड पहला ही नोड है, so this would be a root node. तो हम ये चेक लगा लेंगे यहाँ पे, है ना, याद है अभी लेक्चर में पढ़ा हमने, if root equals to equals to null, यदि रूट की वैल्यू नल है, ठीक है, मतलब आपका पहला नोड अगर रूट है और रूट को हमने इनिशियली क्या सेट किया हुआ है, नल, है ना, तो यदि मेरा रूट नल है, so now this node will be the root node. तो हमने क्या लिख दिया, root equal to new one, root equal to new one, ठीक है। लेकिन अगर रूट नल नहीं है तो फिर आपका क्रिएट फंक्शन रूट और न्यू वन को लेके जाएगा और आगे का काम आपका क्रिएट फंक्शन करेगा, right. So this is get C H and program close. This is what main method of creation, uh, sorry, this is what the main method of tree की, है ना। ट्री के हमने मेन मेथड में यही बात की थी कि main is basically for menu application as well as some of the code of first node creation का जो कोड है वो हमने यहां पर लिख दिया है, ठीक है। अब इसके बाद हम क्रिएट फंक्शन को डिफाइन करते हैं। तो एक बार पहले हम इतना कोड रन करके देख लें, ठीक है, कि अगर कोई भी सिंटैक्स एरर होंगी तो एटलीस्ट हमें अभी इनिशियल लेवल पे ही पता चल जाएगा। There are some syntax error, undefined symbol choice, okay, हमने वेरिएबल लिया है सी एच के नाम से और स्विच में भी हमने C H लिखा है, ठीक है। Then undefined symbol N, okay ठीक है, these are the very small mistakes. तो अब आप देखो, अब मेरा ये फंक्शन प्रॉपरली रन कर रहा है, five exit, right, just save this, ठीक है। मतलब मेरा ट्री का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है कि मैं अगर ट्री क्रिएट करता हूँ, ठीक है, वन नंबर पे create in order, pre order, post order, exit. तो अब मेरा टास्क ये है कि अगर मैं वन क्रिएट करता हूँ, so that is tree creation start हो जाए मेरा, राइट। बट अभी हमें उसके लिए ट्री का क्रिएशन कोड लिखना है, अभी तो हमारा पहला नोड क्रिएट हुआ है, ठीक है। लेकिन अब आप देखो, यदि मेरा फर्स्ट टाइम रूट अगर नल है तब तो मेरा रूट नोड क्रिएट हो गया, लेकिन अब क्रिएट फंक्शन दो एलिमेंट लेके एज एन आर्ग्यूमेंट हमने दो आर्ग्यूमेंट पास किए हैं, सो पैरामीटर भी हमें यहाँ दो लेने पड़ेंगे, struct node pointer R and struct node pointer new one, ठीक है। <clears throat> ओके, सो अब क्या चेक लगाना है, यदि आर सॉरी न्यू वन का डेटा लेस देन है आर के डेटा से, ठीक है, यदि न्यू वन का डेटा आर के डेटा से छोटा है, ठीक, so that this node will be attach in left side. तो ये चेक करना है कि क्या आर का aled equal to equal to null है। अगर आर का एलेड नल है, if r of aled equal to equal to null, so that mm, r के एलेड में हमने किसको असाइन कर दिया, न्यू वन को, है ना। अगर आर का एलेड नल है दैट मीन्स आपके आर के एलेड में आ जाएगा न्यू वन, राइट। आप एक स्टेटमेंट के लिए एल्स, लेकिन अगर ऐसा नहीं है, है ना, मतलब न्यू वन का डेटा तो आर के डेटा से छोटा है, आपने चेक लगाया अगर आर का एलेड नल है तो आर के एलेड में new one, otherwise create function दोबारा कॉल होगा जो अपने साथ लेके जाएगा आर का aled in new one, right. ये हमारी पहली कंडीशन, जब न्यू वन का डेटा आर के डेटा से छोटा है तब ये कंडीशन, लेकिन सेम कंडीशन को मैं कॉपी पेस्ट करता हूं इसके लिए राइट साइड के लिए कि अगर ग्रेटर देन है, ठीक। लेकिन मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूं, आप इस लेक्चर के पहले थ्योरी वाला वीडियो देख के ही यहाँ पर आए, क्योंकि मैं अजम्पशन मान रहा हूँ कि आप उस लेक्चर को देख चुके हैं तो ही आप प्रॉपरली इसको समझ पाएंगे, है ना। डायरेक्टली इसको पढ़ने की गलती ना करें।
अगर न्यू वन का डेटा आर के डेटा से ग्रेटर है तो फिर आपको चेक लगाना है आर का आर एट और आर का आर एट, आर का आर एट नल है, otherwise R of R eight equal to new one. और तीसरी कंडीशन क्या है हमारी, if new one of data is equal to equal to R of data, अगर इक्वल है तो nothing to worry, print F slash N duplicate element not allowed. ठीक, ये हमारा क्रिएशन का कोड हो गया, this is what the create code. ठीक, क्लियर है how to create the new node, how to insert a node in a tree. ठीक है, मतलब पहला नोड क्रिएशन हमने केस वन में किया है एंड रिमेनिंग हमारा लूप, सॉरी हमारा फंक्शन जो है वो रिकर्सिव बेस बनाए। और लेट्स चेक इट, वन एलिमेंट दिया मान लो मैंने 78, ठीक है। हम्म, अब आप देखो यहाँ पे जो हमने केस वन लिखा है, है ना, इसमें क्या करना है आपको, क्रिएट करने के बाद, है ना, यूजर से फिर से पूछना है प्रिंट एफ, अरे पहला नोड तो क्रिएट हो गया, वांट टू कंटिन्यू, क्योंकि वो फंक्शन पे तभी जाएगा ना जब आप उसको नेक्स्ट बोलोगे, वांट टू कंटिन्यू। और यहाँ पर हमें यस या नो के लिए फिर एक वेरिएबल चाहिए, तो दैट विल बी डिक्लेयर, लेकिन this is a type of character choice. अरे दो चॉइस है, एक तो मेन में मेनू की चॉइस और दूसरा ट्री में नए नोड क्रिएशन की चॉइस। तो आपने नोड क्रिएशन के बाद यूजर से पूछा want to continue, choice equal to get C H E, ठीक है, और यहाँ पर हमने लिख दिया if choice equals to equals to yes या choice equals to equals to capital Y. अरे समझ में आ रहा है ना, आपने पहला नोड क्रिएट किया, पहला नोड क्रिएट करने के बाद, सॉरी इफ में नहीं, while choice equal to equal to yes, जब तक यूजर यस बोलेगा तब तक ये लूप चलता रहेगा, है ना। ये पूरा का पूरा कोड हम लिख देते हैं do, do and while, do while, ठीक। फर्स्ट टाइम पे लूप एग्जीक्यूशन करेगा, ठीक, फर्स्ट टाइम पे क्योंकि डू वाइल का पहला एग्जीक्यूशन कंडीशन डिपेंडेंट नहीं होता है, तो पहला नोड वो बनाएगा। पहला नोड बनाने के बाद आपने उससे बोला है बॉस चॉइस, अगर पहला नोड, क्योंकि ये कोड और ये इफ एल्स का कोड है, राइट, अगर यूजर यस बोलता है so that the new node creation process will be again execute, यहाँ से आपका प्रोग्राम फिर से न्यू नोड क्रिएशन पे जाएगा, ओके। और ये आपका क्रिएट फंक्शन कि how to create a and how to attach a new node in the tree, ठीक, यही समझा था हमने थ्योरी क्लास में भी, ओके। लेट्स सी, Okay, do statement must मिले। ये case one and see this one. Now if I'll create one, enter an element 66, want to continue, yes, 33 want to continue, yes, 78 want to continue, yes, 55 want to continue, yes, again 33, duplicate element not allowed, want to continue, no। ठीक है, अब ये मेरा ट्री क्रिएशन हुआ है and that's tree created in a memory. लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा? तो हम इसका इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग देख लेते हैं। पढ़ लिया हमने ऑलरेडी इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग भी, राइट। तो हम इसका इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग देखते हैं कि यदि इस ट्री के एलिमेंट को मुझे इन ऑर्डर फॉर्म में ट्रेवर्स करना है, so how will traverse the element in in order format. ठीक, सो इसी में हम इसलिए ताकि एक बार में ही आपको समझ में आ जाए कि ट्री क्रिएट हुआ है नहीं। ठीक है, अब इसका मैं नॉन रिकर्सिव कोड लिख रहा हूँ जो हमने पढ़ा था। तो करना क्या है इसमें, केस वन के बाद एक बार आप इसको पूरा देख लीजिए क्या किया था हमने। स्ट्रक्चर हमने क्रिएट किया, मेन में हमने मेनू डिजाइन की, केस वन, ठीक है, केस वन के बाद आपने यहाँ पे आपको लिखना है केस टू, ठीक है, दिस इज केस टू, और केस टू में हमें कौन सा फंक्शन कॉल करना है, इन ऑर्डर, ताकि हमें ये पता चल जाए कि हमारा ट्री क्रिएट हुआ कि नहीं। ठीक, in order and then break. अच्छा, केस वन में भी आप एक काम करिएगा, ब्रेक हमेशा यूज करते हैं, तो यहाँ पे ब्रेक, ठीक, मतलब केस वन कंप्लीट होने के बाद दिस इज ब्रेक। अब ये जो केस टू है हमारा, जहाँ पर हमें डेटा एलिमेंट डिस्प्ले करना है इन ऑर्डर फॉर्मेट में, ठीक है, तो let's write the code of in order, जिससे अपने को ये पता चल जाएगा कि अपना ट्री क्रिएट हुआ है नहीं इन ऑर्डर, और ऑलरेडी इसका नॉन रिकर्सिव कोड हम देख चुके हैं। ठीक है, struct node pointer R in order मतलब L N R if sorry, uh, sorry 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 in order R of L printf percentage d, इसको थोड़ा सा स्पेस कर देते हैं, फाइव डी कॉमा आर का data and then again in order R of R eight. This is what in order traversing. ठीक है, L eight data and R eight है ना, लेफ्ट नोड और राइट, लेकिन ये कब तक, if R of if R not equals to null तक, if R not equals to null, जब तक आर में नल नहीं आ जाता है ये कोड हमारा चलता रहेगा। This is what simply a non recursive code of in order traversing. ठीक है, इसका भी आप थ्योरेटिकल वीडियो देखेंगे तो आपको ये चीज़ इजीली समझ में आएगी। ठीक, तो हमारा मेजर फोकस अभी ट्री क्रिएशन को लेके है, पर ट्री क्रिएट हुआ है नहीं मेमोरी में ये पता करने के लिए हमने इसका इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग का कोड लिखा। और हमें पता है कि ट्री क्रिएशन अगर हुआ और अगर इन ऑर्डर फंक्शन को कॉल करने पर एलिमेंट सॉर्टेड ऑर्डर में डिस्प्ले हुए, that means हमारा ट्री प्रॉपरली क्रिएट हुआ है। उसका रीजन ये है कि Binary Search Tree का इन ऑर्डर हमेशा सॉर्टेड एलिमेंट डिस्प्ले करता है, है ना, पढ़ा है हमने, याद करो। सो लेट्स सी, अब आप देखो, यदि मैंने ट्री क्रिएट किया one element 77 want to continue, yes 66 want to continue, yes 88 want to continue, yes 90 want to continue, yes 43 want to continue, yes 33 want to continue, no, and then 2। Okay, एक मिनट, ओके ओके, हमने शायद चॉइस 2 अभी क्रिएट फंक्शन में ली है। ओके एक मिनट, क्रिएट इन ऑर्डर, ठीक है, case 1 is this, case 2 is in order function. In order में हमने लिखा है struct node pointer r, if r not equal to null then it calls the in order function. Mm-hmm. Okay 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 okay, mistake हुई है। ठीक, क्रिएशन तो प्रॉपर हुआ है मेरे ख्याल से।
Okay, case two में, okay okay okay, case two में जब हमने, ये है अपना केस टू, तो केस टू में जब हम इन ऑर्डर फंक्शन को कॉल करेंगे तो वहाँ पर हमें इसको रूट भी तो पास करना पड़ेगा ना। ट्री क्रिएशन शुरू कहाँ से होगा? This is what the mistake we done. अरे रूट, आप जब तक फंक्शन को रूट नहीं दोगे तब तक उसको कैसे पता चलेगा कि ट्री क्रिएशन कहाँ से शुरू करना है, सॉरी ट्री का डिस्प्ले कहाँ से स्टार्ट करना है। तो यहाँ से हमने रूट पास किया, ये रूट हमें रिसीव करना पड़ेगा इन ऑर्डर फंक्शन में, जो हमने किया भी है, है ना, ये रूट हमने रिसीव किया एंड देन आपका प्रोग्राम डिस्प्ले करेगा, ठीक है। And then one, now see create 88, want to continue, yes, 77, yes, 56, yes, 90, yes, 123, yes, 112, no, and then 2. See this 56, 77, 88, 90, 112, 123. This element will display in sorted order. तो अगर ये सॉर्टेड ऑर्डर डिस्प्ले हो रहा है, इट मीन्स आपका ट्री क्रिएशन प्रॉपर है, क्योंकि इन ऑर्डर का जो डिस्प्ले का कॉन्सेप्ट है कि Binary Search Tree में जब भी इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग होगा सॉर्टेड ऑर्डर में होगा। तो this is in order traversing. Okay, I hope you can understand this. Enter your choice 5. ठीक, तो ये है हमारा इन ऑर्डर का कोड कि how to create the list and how to display the element in in order format. In order मुझे इसलिए भी लिखना पड़ा क्योंकि ट्री क्रिएशन होगा तो ही आपको समझ में तभी आएगा जब इसके एलिमेंट डिस्प्ले होंगे। But in the next lecture, in the next video, we will talk about the remaining two display concept, pre order and post order, है ना। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे प्री ऑर्डर पोस्ट ऑर्डर को लेके कि how to display the element in pre order format and how to display the element in post order format. Meanwhile आप इसका थ्योरेटिकल लेक्चर भी अच्छे से समझ लें और इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को भी अच्छे से समझ लें। ओके, तो अभी हम नॉन रिकर्सिव कोड की बात कर रहे हैं, नेक्स्ट टाइम हम रिकर्सिव कोड की बात करेंगे। तो एक बार फिर से पूरा कॉन्सेप्ट आप देख लीजिए। ये हमारा ट्री का मेन मेनू है, this is what create function, ठीक है, this is what in order function. अभी हमने दो ही फंक्शन लिखे हैं, रिमेनिंग फंक्शन हम नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं।